पैसा बाटने लगा पैसा तो आप पैसा बाटने लगा तो यह हुआ कमजोर हो जाएंगे तो कोई पैसा वापस नहीं जाएंगा तो 1949 में बना नाटो लेकिन अब दुनिया से थोड़ी कह सकते दे कि हम महाजन हैं तुम किसी से थोड़ी कह सकते हो I want to use you कितना असमवधानी कितना बारबारिक लगेगा तो तुम उससे क्या कहोगे I love you मुद्द वही है बात वही है लेकिन बहुत समवधानी है बहुत अच्छा लगता है सुनके अच्छा अच्छा तो अब तुम अगर यह कहो कि नाटो महाजनों का संगठन है तो बढ़ा बारबारिक लगेगा तो तुम कहो कि नाटो is a military organization of capitalist countries under the leadership of US to protect democracy human right kaha only in oil producing countries यह लिखना नहीं है यह सोचने की बात है sir इसको कहने preparation of civil services हमारे बड़े सारे मित्र यहां बैठें और सब अकूत ज्यान का भंडार अनुभो का भंडार राजू सिंह सर हमारे मोहित सर हमारे जिसे सारे लोग जितने भी लोग बहुत सारे लोगों का तो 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 सबके पास अपना अपना एक बड़ा घजाना है अनुभो का कि जितने भी लोग यहां बैठे हुए हैं मला यह सब ऑस्टेलिया की टीम है मैथ्यू हेडन अंड्रू साइमन माइकल वेवन रिकी पांटिंग तो अभी तो तुम्हें आपनी को बैटिंग करने हुए देखें अब इनसे जो गूर्ट यसा मेंस इसे हमारे राजू सरहें वह भी आपको बताएंगे इकनॉमी का क्या रोल है कैसे रोल है इसका इंपोर सबसे बड़ी चीज एक तो सबसे यूवा लोग चला रहे इसको नरेन शर्मा जी है बहुत अन्भवी आत्मी है और परिक्षा में बड़े अच्छे मुकाम हासिल गया इन्होंने तो यह जो संस्था आप यह लोग शुरू करने जा रहे हैं संस्था का यूएस पी यह है कि एक नई चीज कई सारी चीजें जैसे उन्होंने कहा अंसर राइटिंग तो सभी कराते हैं बिल्कुल सभी बात हैं अभी आप मैंसे कई किसी ने जवाब दिया कि अंसर राइटिं हम सबसे आपकी मुलाकात होती रहेगी और अगला तो समेस्टर जब भी होगा जो न्यूस पेपर का होगा मैं आज आपके मैनेजमेंट से बाद कर लूगा कि अगला कब होगा समयना लेकिन वो पूरा न्यूस पेपर पे होगा वो कोई तैयारी यह यारी नहीं बाकि सर लो कुछ बाते ही जो मैं क्योंकि उस समय प्रेटा समय पन विश्टाम से कहना साहता हूं और उना ज्यांसर सभी नहीं चीजों को अबसर का जो ग्यान है और वो है वो तो अगर साहट हमने आ जाए तो मैं सबसे ब्रस्वा बागे साली अपने आपको समझोगा लेकिन कई बातें ऐसी हैं जो कि हम अबने लिए अच्छा ये बताओ तुमें से प्रस्वा के अधार पर इस चल्चा को शुरू करते हैं यूपीस्टी की त्यारी में सबसे बड़ी समस्या हम जो फेस कर रहे हैं वो कौन सी है या परस्टनली किस तौर पर आप फेस करते हैं उसके समधान के साथ बात करेंगे बताइए यस बताइए आत्मिक निड़ता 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 नहीं रहती है क्या निर्भिकता निड़ता निड़ती है ये मैं बता दूँ क्योंकि हम एक धर्रे पर तयारी कर रहे है पिछले 50 साल से या जब से UPSC की लिगाशी या तब से हम तयारी कर रहे हैं और आज भी हिंदी माध्या में मूलता है हमने क्या देखा है कि जो syllabus है उसको पढ़ाया जाता है और teaching का मतलब सिर्फ इतना होता है कि हमें syllabus खतम करवाना है चाहे उसके लिए साल लग जाए या दो साल लग जाए लेकिन बात हमेशा ध्यान रखेगा syllabus पढ़ना और उस syllabus को उस तरीके से पढ़ाना जिसमें आपका selection हो जाए इन दोनों में बहुत जादा अंतर होता है और ये ऐसी बात है जिसके कारण results बहुत कम मिलते हैं विसे इसकर हिंदी मात्या में है ना आवद हो जासे से मिलने के लिए इतने उत्सु को एक बार मिल लो सर है यहाँ पर और मिलकर फिर बैठ सकते हो है ना सर को यहीं बुला लिजी है सर को यहीं बुला लिजी है सर यहीं आजएगा प्रोग्राम को प्रजेट करते हैं जिसे आज एक बात हो गई एक पॉइंट हो गया एक तल कर लेते हैं एक परसो कर लेते हैं इस तरह से कर लेते हैं कि एक आपन पैसके टेन सकाड़।ो कि एक और टेन का हैं एक परकेश थोगा हैं गया तो फिरृत तरह बेहर की लेक शाया है इसके बाद परी से बागे जो आपके अपर दोड़ी आते हुए जिए लिए जिल्गारी तो आपलों पांच-माच मिन्ट बोल लिजिए आजी तिक और जो भी आपको उल्जा मिली है सर के व्याक्षान से अब हम करेंगे जब सब्सक्राइब अच्छा अभी सर एक घंटे का डाउट सेशन लेके अब सर लेकिन बीच में दो-दो मिनिट पाँच-पाँच मिनिट जो सिक्छगण है यहां पे वो भी अपने विचार रटने जा रहे हैं उनको भी ध्यान से सुनिए काफी फाइदा होगा आपको और इसके बाद फिर अबद सर एक घंटे का डाउट सेशन आपका लेंगे तो थोगा इंतजार कीजिए जादा नहीं कुछ देर के लिए पाँच-पाँच मिनिट के लिए सभी शिक्छगण यहां पदारेंगे और वो अपने विचार आपके सामने रखेंगे ठीक है तो मैं सबसे पहले आमन्तित करता हूँ राजी उससर को आई सर तालियों से स्वागत कीजिए इन गाव देखे एकनामी को लेकर के लोग काफी सोचतें की कठीन है डेटा होता है और पहले ही सरेंडर कर जाते हैं जबकि ऐसा कुछ नहीं है आप पेपर हो रहे हैं देख लीजेगे कहा डेटा है उसमें कोई डेटा नहीं रहता है दो लेवल पे तैयारी करनी है इसमें एक बेसिक्स के लेवल पे जाकर और दूसरा जो है करेंट अफेर्स को जोड़ करके UPSC का ट्रेंड कुछ इस तरीके से है कि आपका बेस कंसेप्ट क्लियर हो और दूसरे एक वर्स के अंदर जो भी नहीं बाते डिसीजन की गई, इंप्लिमेंट की गई, चाहे हो RBI के द्वारा, चाहे है इंडिया गवर्मेंट के द्वारा उन्हीं चीजों को हमें एड़ अन करके पढ़ना होता है UPSC जो भी कुछन कुछती है, या तो कंसेप्ट पे जाती है, या एक वर्स के अंदर जो भी नया डिवलप्मेंट होता है, उससे कुछन उठाय जाता है NCRT से आपका बेस क्लियर होता है, NCRT एक ऐसी चीज है, जहां पर जो भी वह वर्ड यूज़ करता है उस वर्ड को डिफाइन करता है, और बहुत सरल तरीके से डिफाइन करता है जैसे माल नीजे की वैश्री करन सब्द बोलता है, आर्थिक वैश्री करन समझाने की कुछिस करता है तो वहाँ पर लिखता है कि किसी देश की अर्थ विफ्था को विश्व की अर्थ विफ्था से एक ही कृत करना तुरंत नीचे define कर देता है अगर आप लोगे ने anxiety देखी होगी तो आपको पता चल जा होगा जो मामुली 9th class की anxiety होती है जहां से economics की सुरुवात होती है उसके पहले history पढ़ाई जाती है जबर भी पढ़ाई जाती है बट economics 9 से ही सुरुव होता है जो उसका 9th का anxiety है उसका पहला चैप्टर जो पहला चैप्टर पालंपूर गाउं की कहानी ऐसा लिखा हुआ है आपको बताएं उसको पढ़िए और EPSC मेंस का जो agriculture का जो topic दिया हुआ है भूमी सुधार वो पूरा पूरा वो कहानी उसी के दोरा प्रजेंट हो जाती है यहीं क्लास 9th में NCRT मेंस के जो नया सलिवस है उसको वहाँ पर प्रजेंट करती है और रही बात जो हिंदी मेडियम और इंग्लिस मेडियम की कहानी था तो एक लाइन में बोलूँगा ज्यादा नहीं इंग्लिस मेडियम के बच्चे जो है अपने CBSC बोर्ड के पढ़ाई के दर्मियान NCRT सुरू से पढ़ते रहते हैं और हिंदी मेडियम के विद्यार्थी अपना B.A.M.B. कम्प्लीट करने के बाद जो UPSC की तेहरी के लिए आते हैं तो अब उन्हें सजेस्ट किया जाता है कि आप NCRT पढ़ो और उसमें भी गफलत हो जाती है कुछ लोग सुचते हैं मैं UPSC की तेहरी NCRT क्या पढ़ा है बहुत हाई पाई चीज है उसमें क्या जाना तो वो सीरेस्ली उसको टेक अप नहीं करते हैं जब पढ़ने लगे कुछ विद्यार थी तो उन्हें लगे ये तो कथा कहानी है यार इससे कहां बात बनेगा आपको बताएं कि UPSC मेंस के जो टॉपिक आ रहे हैं वो सीधे सीधे ये NCRT में डिसकस किये गए है आपने देखा कि एक प्रशन आया कि किस तरह से प्राथमिक शेतर से सीधे डिवलप होके तरसरी शेतर वो NCRT में उसका उत्तर लिखा हुआ पॉन्ट वाइस पैराचेंज करकर के लिखा हुआ है आपचारिक अनपचारिक फॉर्मल, इन्फॉर्मल यह सारे जो टॉपिक बना हुए वही की प्यसी मेंस में आ रहा है पीटी की तो छोड़ ही दिजी आप बात इतना इंपॉर्टेंट है और पढ़ने में बहुत टाइम नहीं लगेगा जो 9th 10th का है अगर एक विद्यार जी थोड़ा कंसर्टेट होके पढ़ दिया तो एक दिन में 9th और एक दिन में 10th बस अंडरलाइन मार दीजे जो काम की चीज है और जो वैसे कथा कहानी की चीज है उसको बगल में ब्रैकेट लगा कट कर दीजे इसको दुबारा नहीं पढ़ना है बात खत्व 11th की जो इनसे आइटी है वो बड़ी अच्छी चीज है उसका जो पहला चैप्टर देता है आजादी से पहले का दूसरा चैप्टर 1947 से लेकर 1990 तक के हमने जो मिस्टेक्स किये हैं उनके बारे में 50 साल के कहानी तुरंद बया कर देता है और उसके बाद थर्ड वाला चैप्टर जो है LPG मॉडल पर चर्चा करता है यानि कि 1900 क्यांबे में हम लोगों ने जो सुधार लागो किया उसके उपर जो है चोथा उसका गरीवी पर बात करता है और पांचवा चैप्टर जो है Human Capital पर डिस्कस करता है योग फंड़ा ही क्लियर नहीं है कि Human Capital कहते किसको है Human Resource और Human Capital में Difference ही नहीं पता चल रहा है जो वहाँ आपको पता लग जाएगा ठीक है उसके बाद गरामिड विकास गरामिड भारत की करता है याणी कहने का मतलब कि और जो क्लास 12 की 12 की II उसको दो एक इसरी है एक माइक्रो पर है उ माइक्रो की हमें जरूत नहीं है PSA के इंडर माइक्रो की जरूत है और चार चैप्टर उसके इंडर दिये हुए एक बजट का है घंकिंग का है और बैंकिंग के अंदर उसने और नेसरल इंकम का है। जो उसने बैंकिंग में बाते समझा दी है, वो कोई भी मार्कित में बिखने वाली किसी भी किताब के अंदर नहीं लिखा हुआ है, आप ब इतना जान लेजे, नहीं लिखा हुआ है। हाँ थोड़ा सा कठिन बना देता है उसको जो आम विद्यार्थी के लिए ग्रिफ्स नहीं कर पाते हों लोग तो थोड़ा किसी सिख्षक के माध्यम से चीजे को सीखी जा सकती है और वो जब ये चारों NCIT कम्प्रीट हो जाती है तो फिर आप आगे अपना निउस्पेपर के थ्रू और किसी ने बुक के माध्यम से भी कम्प्रीट कर सकते हैं इसको तो कहने का मतलब कि बस जादा नहीं हमें एक सब्ता NCIT पर देनी है एकनामी के वहां से वह बेस आपका क्लियर सारे टर्मिलोजी क्लियर और टर्म्स को डिफाइन करने का आपको जो है आउसर मिल इकनामी का मैं सुरू से चैप्टर सुरू करता था बैंकिंग, इंफ्लेशन, सेर मार्केट, टैक्सेशन, बजट, मुझे लोग कहते हैं उल्टा पड़ाते हैं बेस नहीं बदाते हैं और 20 वर्सों से मैं ये प्रूफ करते आ रहा हूं कि UPSC इनी छे चैप्टर्स पे फु जिसको UPPCS देना हो, जिसको बिहार देना हो, फिर उसके लिए स्ट्राड़ीजी अलग होगी, UPPCS के स्ट्राड़ीजी अलग है, UPPCS के स्ट्राड़ीजी अलग है, UP में जाएंगे तो वहाँ पर गरीबी, विरुजगारी, जनसंख्या, नगरीकन, कृषी, बैपार, उद्य जो इन से ज़्यादा कोशिन हो, और जिन चैप्टर के हमने सुनु में नाम लिखे, उनसे पांच साल में उसने कोशिन भी नहीं पूछे, तो आप UPPCS वाली पढ़ाई लेके UPPCS नहीं पार कर पाएंगे, और UPPCS की पढ़ाई लेके UPPCS नहीं पार कर पाएंगे, तो जब ज जिस्ट्री में मतलब है, जोगरिफी में मतलब है, लेकि एकनामी में ज्यादा मतलब नहीं है, तो लाश्ट पिछले पांस सालों के किवल पैटर्न को आप देख लेंगे, और वहां से डिसाइड कर सकते हैं कि हमको कहां पर क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और उ कर लेते हैं, तो जो है, मेंस के सारे कोशन फसाए जा सकते हैं, 80-90% कोशन फसाए जा सकते हैं, मेंस तो काफी आसार हो गया है, और रही बात की प्रिलिम्स में, जो सलेवस्ट डिसकस किया जा, गया है, मेंसन किया गया है, उससे तो हमें कुछ गाइडलाइन नहीं मिलता है गाइड लाइन तो मुझे मिलेगा question banks है ठीक है तो newspaper पर ध्यान रखना है जो भी नई चीज आती है उसको add-on करते जाना है कहां पर क्या-क्या एक साल के अंदर कहीं गई है EPSC का हमेशा एक trend रहता है कि एक साल में जो घटना घटती है चाहें उसको पूछ ले तो current फिरस आपका होगे और उसको नहीं पूछे जाकर उसके static portion में पूछे तो आप उसको concept का होगे ठीक है तो बस चाहें वह हम current में पूछ लो चाहें static में पूछ लो दोनों ही जगा हमारी तैयारी पूरी रहेंगी तो हमें कोई दिक्कत होगा लेकिन हाँ एक level तक तैयारी को जाना होगा केवल बेस थोड़ी सी पढ़ाई से काम नहीं चलेगा तो हम समझते के question हल हो जाता है कई तरीके से हल किया जाता है एक knowledge के एक उन्भोश किया जाता है आप उसमें क्या करते हैं देखते हैं कि कोई चीज जीटी नहीं जा सकती है लीड नहीं ली जा सकती है तो इतना ही कहोंगा समय कम है आप लो बहुत गेर से बैठे हैं और भी सर को सुनना है तो बाकी लोगों को नलिंज सर है आप तो अन्भा देंगे अबोले चुली कुछ पूशेंज बोलो ऐसा है कि हाँ अलग-अलग क्लास से लेगे ना हिंदी बें इंग्लिस में अलग लग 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 सुधिज कर सकति वे लग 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 लगवा क्या recipes वेर राथय क्तु verdict से लग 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 अधर निये उजय सर, राजु सर, आभाज सर, तमाम से अच्छा गनिया मुझूद है। आज के इस सेशन में आपने ध्यान दिया होगा, कि ओजह सर ने जिस मकार से चीजों को क्लिर्फाई किया। दुन्द कहां तक पाला जाए, युद्द कहां तक टाला जाए, तू भी है राना का वंसज, भेट जहां तक भाला जाए। तैइस वर्स की अवस्था में जिस सबय भारत के युबा नसीरी और तमाम समय की बर रहते हैं, उसी तैइस वर्स की अवस्था में उसने गोल्ड मैडल लाकर भारत का बसना होगा। और उससे एक इंटर्व्यू में पूछा गया कि आपकी ये जो हेर स्टाइल हैं, वो किस से प्रभावित हैं, सारुख खां से या महें सी, दोनी से, उसने जवाब कहा, इट्स माइ ओन स्टाइल, तो मेरा आपसे यही है, आपका अपना स्टाइल होना चाहिए, और ये स्ट पूरी लडाई की जर्व ही है, राइटिंग स्किल, क्योंकि आप उसी से आपका मेरिट लिस्ट बनेगा और इंटर्व्यू के लिए आपको कॉल आएगा, तो मुख परिच्छा में जो मार्ट्स हैं जो इंटर्व्यू से आपका मेरिट बनेगा, तो सबसे जादे मेहनत, जैसे आरम में बेस बना लें, जो एंसी आर्टी की बात यह कर रहे थे, उसके बाद आप राइटिंग स्किल पर मेरिट करें, और राइटिंग स्किल के लिए आपको आंसर कितने में लिखना है, 150 वर्स और 250 वर्स, 50 वर्स के अगर एक पराग्राफ मालें तो 3 पराग्राफ for 150 वर्स and 5 पराग्राफ पर 250 वर्स, पूरा गेम है 150 और 250 सब्दों का, 200 वर्स का अगर 150 में पूछ रहा है तो 50 सब्द बला दे, अगर 250 में पूछ रहा है, तो 50 सब्द कम कर ले, 250 में पूछ रहा है, 50 सब्द बला दे, अगर 250 में पूछ रहा है, तो 50 सब्द बला दे, अग सब्सक्राइब कर लें। उस पर कमांड कर लिए, अगर आप से पूछा जाए कि, what is capitalism, तो पूरी दुनिया की कहानी न सुनाने लगे, simply here, capitalism is a system in which the means of production and distribution is controlled by the capital, and capital is controlled by either individual or a group of individuals. And during the age of capitalism, different European companies, and between European countries adopted the policy of mercantilism. I am using the term mercantilism, what is mercantilism? Mercantilism is a state-exponsored economy, in this system, the economy was patronized by the state, patronized by the state, and promoted by the state. Simple भाती, की पॉइंट मैंने बताया, patronized by the state, promoted by the state, and protected by the state. अब इस mercantilism को जोड़िये, कि कहां implement हुआ? For the process of colonization. अब colonization में कहां को अपूरा-अमिर की महादेश को देखिये, they became the colonies of different European countries. Northern part became the colony of France. Central part became the colony of Britain. Latin America became the colony of Portuguese and Spain. And some party became the colony of Holland. अब ये पांच देस हैं. अब पांच देस कहां से आए? Mercantilism से. अब आईयस का question निगाल के देखिये. American Revolution से कोई प्रस नहीं पुछा गया है, कि what was the factor of American Revolution? What was the resultant of American Revolution? Question क्या पुछा है? American Revolution was the economic revolt against mercantilism. ये GS का question है, I am not talking about the optional. GS का question है कि अमेर की क्रांटी वाने जबाद के बुरुद्ध एक बिद्रों था. और now you are not in position to understand the mercantilism, capitalism and colonialism, imperialism. आईयस कैसे लिए? लिख नहीं पाया है. Industrial Revolution, Economy, Second Industrial Revolution, और दोनों industrial evolution का सीधा सा सम्बंद है, World Wars. अब अगर economy को नहीं समझ पायेंगे, तो World War को नहीं समझ पायेंगे. अब simply पूछा जाए, what is World War? The World War was basically an imperialistic war. and all the related countries were fighting for their colonial interest. अब देखियो मैंने कहां से जोड़ा? World War का जवाब क्या विश्यू यूद्रिया है? एक सम्धाजवादी यूद्र था, जिसमें सभी सम्धिदेश अपने अपनी वेसिक घितों की रक्षा के लिए लग रहे थे. लेकिन अगर हम कहें, कि हम अपनी वेसिक रक्षा करने के लिए लग रहे हैं, तो कोई हमारा साथ देगा? नहीं. तो ये लोग कहेंगे, ये कि वी आफ़ाइटि वार्टिक बैल्यूस, वी आफ़ाइटिंगेंस फासिस्ट पावर, अब हम लोग लोगतांत्रिक मुल्डे के लिए लग रहे हैं, फासिवाद के खिलाव लग रहे हैं, अब यहां एक तर्प आ लिया फासिवाद, अब आफ़ाइब को पता मैं चाईए, फासिज वाइब को पतामा चाईए, फासिज, फासिज is a system in which the means of production and distribution is controlled by the state. According to Verito Mussolini, the propounder of fascism, nothing outside the state, nothing against the state, nothing about the state. इतनी conceptual clarity होनी चाहिए, अबल सर्में बार बार एक सब्स्द काह, conceptual clarity, जो भी सब्जेक्ट पर है, हिस्ट्री, जग्रथी, पॉलिटी, कॉल्वी, टिप्स पर सारी चीज रहनी जाए, हम तो जब स्कूल में पढ़ते थी, हमारे एक संस्क्रिप के पंडिली आते थी, और बैठ कर बैठ जाते थी, सोने लगते थी, बोलते थी, चैक्टा नंबर फा लेकिन वो जुवान पर आगए, कोई सब्जेक्ट जब पर है, तो कंसेप्चुल के लिए निखी रहे, टर्मिलोजी पर कमान रहे, जो क्वेस्टन पूछे जा रहे हैं प्रिवियस एर के उनको देखिये, और इस्पेक्टेड क्वेस्टन अपने टीचर से लिए उसका रा और भी वक्ता है, आप से वो डिसकस करेंगे, एक बात में ये बता दू कि एक बार मुझे पता चला है, कि मेरे बंची, चुकि यूट्यूब पर ओजासर के वीडियोस धेर सारे हैं, एक दिन मेरा बेटा अविट्वार्य का पेपर दे रहा है वो, कहा कि पापा, आप तो लेकिन मज़ा आता है वो जासर के खलास है, मैं मुस्कुराया, मेरी वाइख कहें कि आपके बेटे पर संसक हैं, दूसरे हिस्टरी के टीचर कि आप जो मुस्कुरा रहा है, मैंने कहा कि सुक्र है कि मेरा बेटा फैन है, कम से कम बेजी बीबी तो फैन नहीं, तो कहने का मतल पूरा का पूरा जो सभार था ये इंद्र धनुस की तरह है, अलग-अलग टीचर, अलग-अलग डाविंसन, इस्टाइल अलग, पढ़ाने का तरीखा अलग, वो उड़ी को संभूर्टा में लीजे, बच्चे गल्ती क्या करते हैं, उनका ये जीच पसंद है, उनका ये पस संद है, उनका ऐसे, इसी में उलजके रहा जाते हैं, कहां एडिपी सर लिया, सर उस संसान का हिस्त्री अच्छा, उसका बॉलिटी, इकोंटमी, पढ़ते ही हैं, पांस साल के बाद, दो साल के बाद मिलें, सर अभी तक डिसाइब नहीं किया, के बल वर्ट सो पैटन कर लिय तो मिले कहां, सारनाथ में, पूछे कि कहीं, बोला कि सब उप्यूप जगह की तलास करा, कहा कि बैठ जाओ, अब मुझ से क्यां लें, छे बर्स में बुद्ध ने पीच्छी का ठिसिस लिख दिया, और ये छे बर्स में भटकते रहे, कि कहां, कब, कैसे पराद जाए, तो क साधन से, टाटा बिरला का बाने का बेटा सिदे समय से सुते, यारी नहीं करता, और हम आप सभी वही मिले क्लास फैमने से आए हैं, इसी बत्रा में, इसी मुखरजे नगर में, सब ने संघर्स किया, सभागे बर्स और आलोजनाओं से तु कतहीं, पीछे मत आड़े, मैंने एक किताब में एक चैप्टर लिखा, आपने एक मित्र को दिखाया, रहे बगवास है, क्या दिख दिया आपको, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हा लिए, वो भेज दिया, मैंगराही पब्लिकेशन को, उन्होंने भेजा, प्रोफ्रेसर को, स्पेसमन को, पर्फिसली अबाट, उनको भेजा, उन्होंने बहुत अच्छा फिड़बेक दिया, वेडियो वर्ड हिस्टिक किताब, मैंगराही पब्लिकेशन से प्रकासे, तो USA का पब्लिकेशन था, अगर मैं अपने उस मित्र पर रह जागा, जिन्होंने कहा कि ये बगवास है, तो किताब तो नहीं आपा इस नदी की धार में ठंडी हवा आती तो है, ना हो जरजर ही सही लहरों से टक्राएं तो है, हमें तेबर टक्राएं और कुछ में चाएं, घंदवादा बहुत-बहुत धन्यवाद मेलें सर्कुल, अब मैं आमन्चत करता हूँ, गौतामानन सर्कुल सामाजिक मुद्धों पर विशिस सेक्रता आवासन की वे यह रोने, तो पांक से दस मिनिट आप इंसे भी रूबरू होने, गौतामानन सर्कुल गौतामनन अप्रिवड़ी, काफी लंबे समय से आप लोग बैठें हैं, लेकिन ओजासर जैसे वक्ता, विद्वान यहां उपस्तित हैं, इसलिए ये जो आज का बैठने का जो कस्ट है, वो आपको उतना महसूस नहीं हो रहा है, है ना, देखो, सेमिनार की परंपरा बत्र पर प्राचीन नहीं है, लेकिन आज का समिनार कई माइनों में अलग है, यहां आपको मोटिवेशन भी मिला, यहां आपको तयारी का सही तरीका भी मिला, यहां जीवन जीने का तरीका, जीवन को कैसे संचालित करने का तरीका, यह सब आज आपने सिखा, आईस बनना ही मात् अपनी छेत्र में वहाज सफल है। आप एक अच्छे इंसान बने यह भी आपने आज की समिनार में सिखा। तो उमीद है कि आप लोग अपनी अपना ट्रस्ट सिधार का यह सोर हमारी पूरी टीम पर बनाए रखें। और इससे आपको लाव ही मिलेगा कुछ नुकसान नहीं होने वाला। मेरा जो विशेच हित्र है वह समाजिक मुद्धों का है। मैं एक दो बाते आज जरूर रखना चाहूँगा। प्राया रिजल्ट खराब हुने के पिछे हम लोग ब्लेम के लिए 50 बाते रखते हैं। तो आप ये समझें कि किस पार्ट पर गल्टियां हम से हुई है। जैसे नरीन सर्में भी आपको कहा कि सारा दारोमदार रूट सिर्फ और सिर्फ कहा है मुख के परिक्षा परूर। प्रिक्षा कैसी है? स्क्रिणिंग टेस्ट है। वहाँ पर सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, डिसाइडिंग फैक्टर कहा है मेंस परूर। जो मेंस का खंड है आप उसकी तैयारी में बहुत सारी गल्तियां कर रहे हैं। जैसे आप पढ़ते वक्त उन विश्यों को प्तमिक्ता देते हैं, जो प्री और मेंस दोनों में है हैं, परंतो उन विश्यों के साथ, आप एक उपेक्षा पूर। भार करते हैं, जो मेंस एक्स्लूसिप के पार्ट है। जैसे आप rank और selection में देखेंगे paper 1, 2, 3, ये तीन paper में marks में fluctuation आपको नहीं दिखेगा, ज़्यादा थोड़ा बहुत दिखेगा, जो deciding part है उसमें paper 4 है, कुछ paper 1, 2, 3 के neglected areas है, जैसे मैं आपको बताओ, आप market में ढूमने निकल जाए, इतिहास, भुगोल, quality पर आपको हजारों किताब मिल जाएगी, लेकिन मुझे एक बच्चा को बता दे कि सर, social justice पर एक किताब मैंने अच्छी देखिए, क्या सहमत है जो मैं कहना चाहरा है, सामाजी की नियाए खंड पर एक किताब दिखा दीजिए, मुझे नहीं मिलेगी, या भारतिय समाज जैसे topic पर कोई एक में, 20 सवाल में, अगर 6-7 सवाल, society जैसे खंड से आ रहे हैं, जो आपके लिए बिलकुल neglected है, तो फिर सफल होना, असफल होना, ये तो आप खुद इसके जमेदार, paper 2, सामाजी की नियाए का प्रश्म जब आप पढ़ेगे, तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं, कि आ तो पूछना क्या चाहा है, क्या वो governance का topic है, क्या वो economic background का है, या वो social welfare या social justice का part है, तो कुछ ऐसे unexplored areas हैं, जो coaching के द्वारा भी जिस पर vicious ध्यान नहीं दिया जाता, देखो, जो market में coaching institute है, मैं उनको blame नहीं करता, बट demand और supply का exchange होता है, आप भी इतिहास, भोगोल, बश्ता, ये जो pre और means में जो topic common है, वहीं पढ़ते हैं, और coaching भी आपको बार बार वहीं पढ़ाता है, जब बात pre की आती है, दब तो नईया पार है, या नईया अगर डूप भी गई, तो फिर उमीद है कि फिर इसको improve करके अगले सा, लेकिन जब आप means में आते हैं, तो इन विश्यों को जिनको आपने neglect किया है, उससे कभी गौर किया है कितने number की सवाला है, मैं सिर्फ अपने विश्य की बात कर रहा हूँ, मैं किसी विश्य को उचा या नीचा नहीं कर रहा हूँ, हम सफल होने आए हैं, हमारा प्रियोजन सफल होना है, तो यह माइनी नहीं र पर बहुत चीजे clarity के साथ आ जाएगी, जैसे सामाजिक नयाय और भारतिय समाजी इन दोनों खंडों से पिछले 5 साल के सवाल उठा कर आप देखें, पेपर 1 में लगबख 70 से 90 नंबर के marks, पेपर 2 में 60 से 80 नंबर के सवाल इन दो खंडों से आये हैं, जो सबसे ज़्याद अच्छा है, ये बुरा है, हम यहाँ सफल होने आएं, अगर माल लिजिए, आप कौन होते हैं, decide करने वाले कि ये मिशे अच्छा है या आप अपनी रूची के मताबिक तयारी करने नहीं हैं, अगर तयारी करना है तो thoroughly करें, किसी भी subject को neglect न करें, जैसे एक example मैं दूँ आपने से कितरे चार्क है, जिन्होंने अपने जीवन का एक व्यवस्थित निवंद लिखाए, एक व्यवस्थित निवंद देखिए, इस पूरी कख्षा में जो लोग हैं, उसमें से सिर्फ एक शार्क है, हम अपने जीवन का पहला प्रामानिक और व्यवस्थित निवंद कहां लिखते हैं एक जामनिशन होल सोचो एक जीएस के धाई सो मार्ट के कारल है निवंद का पेपर लेकिन आप उसे कभी भी अटेंट नहीं करते और फिर दो सारोपन के लिए तो हम सिक्षा कोजिक वाले हैं सोचिए कि धाई सो मार्ट टोटली आनेक्स्पलोड है नेगलेक्टिड पार्ट है जस्टिस, इथिक्स ये सब चीज़ें आप ज़्यादा फोकस नहीं थे ऑप्शनल, ऑप्शनल भी ले लिया तो बेमन से कहने का मतलब है हम पेपर वन से लेकर पेपर फोर, निबंद, ऑप्शनल हर चीज़ को पूरी की पूरी उर्जा के साथ और इमानदारी के साथ पढ़े तब ही सफल होंगे यहां एक-एक नंबर माइनी रखता है और आप इतने सारे नंबरों को आप नेगलिक्ट कर रहे हैं इसलिए मेरा जो खंड़ है मैंने मार्क किया कि यहां कोचिंग से लेकर छात्रों के बीच में समाज समाज क्या समाज थोड़कों देख लेगे हो गया समाजी की ने आई कुछ नहीं पॉलिटिक आई पार्ट है ने आई समझ गया